Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So guys, अब स्टार्ट हम करने वाले हैं जो हमारा चैप्टर है अलग अलग बोर्ड्स में अलग अलग नाम से जाना जाता है। अगर हम बात करते हैं सीबीएसई बोर्ड में तो हम स्टार्ट करने वाले हैं इस चैप्टर का नाम है थ्री डी जियोमेट्री। ओके, और इसी को आप जो है महाराष्ट्र बोर्ड में अगर पढ़ेंगे आप तो इसे आप lines and line and plane के नाम से आप पढ़ेंगे। ओके, लाइन एंड प्लेन। तो मतलब बात क्लियर है कि हमें इस चैप्टर में केवल ज्योमेट्री के अंतर्गत ज्योमेट्री के अंदर दो चीज़ों को पढ़ना है। हमारे सामने दो टास्क हैं, एक तो हमको लाइन को कवर करना है और दूसरा हमको क्या कवर करना है, प्लेन को। तो हम सबसे पहले टास्क से शुरू करते हैं अपना जो है that is called line in three D. Line in three D. देखिए लाइन इन थ्री डी जानने के पहले आपको लाइन इन टू डी का नॉलेज मैं आपको रिकॉल करा देता हूँ। लाइन इन टू डी, जब आपने first time line in two D पढ़ा, सो आपके पास में याद करिए एलेवेंथ क्लास में एक लाइन थी जो दो पॉइंट से होके जाती थी, that is the points are x one comma y one and this is x two comma y two. Okay, तो आपने यहाँ पर इसका स्लोप डिफाइन किया था कि लाइन का स्लोप कितना है, दैट इज कॉल्ड लाइन का स्लोप एम इक्वल टू, जिसको आप टेन थीटा भी बोलते थे। थीटा क्या होता था? एक्स एक्सिस के साथ बनने वाला एंगल। सो टेन थीटा, और ये आया था m equal to tan theta y two minus y one upon x two minus x one. और फिर आपने इनके डिफरेंट डिफरेंट इक्वेशन बनाए थे। एक आपने बनाया था वन पॉइंट फॉर्म, आपने बनाया था टू पॉइंट फॉर्म, आपने बनाया था इंटरसेप्ट फॉर्म, छः सात टाइप के आपने फॉर्म पढ़े थे टू डी के। अब आपके पास क्या है? अब आपके पास जो लाइन है ना वो स्पेस में है। पहले लाइन कहाँ होती थी आपकी? किसी दीवार में होती थी, किसी प्लेन में होती थी, तो दो ही कोऑर्डिनेट थे, केवल दो ही कोऑर्डिनेट थे, एक एक्स का और एक वाई का। अब इस लाइन को निकाल करके दीवार से थोड़ा बाहर ले आओ, है ना। अब थोड़ा ये आगे आ चुकी, ऊपर आ चुकी है, तो एक्स और वाई के साथ साथ इसमें जेड भी इन्वॉल्व हो गया है। तो यदि पहला पॉइंट है that is x one y one z one, और दूसरा पॉइंट है क्या, x two y two z two, मतलब आपके पास जेड कोऑर्डिनेट अब इन्वॉल्व हो चुका है, x one y one z one and x two y two z two. अब आपको लाइन की नई इक्वेशन बनानी है। Okay, so this is called line in three D. Clear है? लाइन इन थ्री डी। तो बच्चों लाइन इन थ्री डी में हमारे पास इस चैप्टर में हमको एक मज़ेदार काम करना है। हमें जो भी चीज़ें हम पढ़ेंगे, लाइन पढ़ेंगे, प्लेन पढ़ेंगे, उनके हमको दो इक्वेशन बनाने हैं। एक इक्वेशन बनाना है वेक्टर इक्वेशन और एक इक्वेशन बनाना है कार्टेशियन इक्वेशन। स्केलर ना कहें उसे, कार्टेशियन इक्वेशन। समझ में आ गया? तो एक इक्वेशन हमें बनाना है कार्टेशियन इक्वेशन। ओके, तो वेक्टर इक्वेशन हम पहले निकालेंगे, उसके बाद में उसी वेक्टर इक्वेशन की मदद से हम क्या निकालेंगे, कार्टेशियन इक्वेशन। एक बात मैं और बता दूँ आपको, जब आप 2D में कोई लाइन लेते थे, ये 2D में, तो 2D में आप किसी लाइन पर जो अननोन पॉइंट लेते थे वो क्या लेते थे, एक्स कॉमा वाई। क्या लेते थे? बट 3D में अगर आप कोई पॉइंट लेंगे तो बेटा जो अननोन पॉइंट P जो होगा, पहले P क्या लेते थे, एक्स कॉमा वाई, इस बार जो P होगा बेटा unknown point, that not x comma y, that will be x comma y comma z. तो तीन पॉइंट होंगे। ओके, तो ये अननोन पॉइंट है। क्या है ये? अननोन पॉइंट है। इसे आप जनरल पॉइंट भी बोल सकते हो, इसे आप स्टैंडर्ड पॉइंट भी बोल सकते हो, तो ये होगा। और एक बात और बेटा, ये यूनिवर्सल है कि इस पॉइंट P का, इस अननोन पॉइंट P का, इस वेरिएबल पॉइंट P का, इस जनरल पॉइंट P का जो पोजीशन वेक्टर है बेटा वो डिफाइंड रहेगा आर। क्या रहेगा बेटा? आर। तो अननोन वेक्टर का नाम इस पूरे चैप्टर में क्या चलेगा बेटा? आर। जो एक पॉइंट बैठा हुआ है उसका नाम आर चलेगा। So you can say OP vector equals to R vector, OP vector equal to R vector.
R vector
Done. चलिए तो फिर अगले अब हम पड़ाव की ओर चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। लाइन में पूरे तरीके से हम आ जाते हैं और लाइन में जो हमारा पहला टॉपिक है equation of line, equation of line in three D, equation of line in three D.
line
Okay, तो equation of line in three D में हमारे पास कई कैटेगरी हैं। सबसे पहली कैटेगरी है given, okay, equation of a line in a three D, okay, line passing through a point, passing through a point, passing through a point and parallel, this is the sign of parallel to a given vector, a given vector.
line point point
समझ में आ गया? मतलब जो लाइन है एक पॉइंट से पास कर रही है और एक गिवन वेक्टर के पैरेलल है, एक गिवन वेक्टर के क्या है, पैरेलल है।
parallel
तो कैसे करेंगे देखिए, समझिए। सबसे पहले मैं लाइन का इक्वेशन बना रहा हूं आपके सामने। ये लाइन की सिचुएशन ये है बेटा, ये कोई लाइन है थ्री डी में। अब आपको ये पता है कि ये एक गिवन पॉइंट ए से पास हो रही है। ओके, तो अब वेक्टर की बात करोगे बेटा तो वेक्टर में ये पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा, ए वेक्टर। क्या हो जाएगा, ए वेक्टर।
A vector
जिस पॉइंट से जा रही है उसका कुछ ना कुछ तो पोजीशन वेक्टर होगा। Suppose it is a vector. अब आपको बार बार ओरिजिन नहीं दिखाना है कि मैं ओरिजिन ले रहा हूं, आपने ब्रैकेट में ए वेक्टर लिख दिया, मतलब सामने वाला समझ गया कि यार विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन है। और एक कंडीशन और है, तो बेटा डेफिनेट एक कंडीशन और है कि ये जो लाइन है ये एक अनादर वेक्टर के पैरेलल है। तो ये देखिए ये डायरेक्शन है, ये वेक्टर बी का डायरेक्शन है। ओके, ये वेक्टर बी का डायरेक्शन है, ये इसके पैरेलल है।
B
ये क्या है, इसके पैरेलल है।
parallel
अब मैं आपको बता देता हूं एक के जो कोऑर्डिनेट होंगे कुछ ना कुछ तो होंगे, तो आप इसके कोऑर्डिनेट को क्या सपोज कर सकते हो, x one comma y one comma z one.
Z
Okay, और वेक्टर बी को भी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, वेक्टर बी भी कुछ ना कुछ होगा। So vector B is equals to A I cap plus B J cap plus C के कैप। ये वेक्टर बी है। क्लियर हो गया? ये वेक्टर क्या है? बी है। ओके, कोई दिक्कत तो नहीं है?
नहीं।
चलिए, तो ये वेक्टर बी हो चुका है। अब आइए लाइन का इक्वेशन बनाते हैं। तो लाइन का इक्वेशन हालाँकि आपको प्रूफ करने को नहीं आता, बट फिर भी मैं प्रूफ बता देता हूँ आपको कैसे करेंगे लाइन का इक्वेशन। बेटा कभी भी किसी चीज़ का इक्वेशन करने बनाने के लिए आपको उस लाइन पर बैठे हुए एक जनरल पॉइंट की तलाश होती है। So consider this is the point P and this is the name of the point P is X comma Y comma Z. मैंने बताया भी आपको इसके पॉइंट के नाम क्या मान लेते हो बेटा आप, पॉइंट पी का नाम क्या मान लेते हो, X comma Y comma Z. और पॉइंट पी का एक पोजीशन वेक्टर होगा that is vector R, that is vector R.
R
चलिए ओरिजिन को अब दिखाना जरूरी हो गया है तो दिखाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे ओरिजिन की पोजीशन को लोकेट कर रहा हूँ। ये मान लीजिए ये ओरिजिन की पोजीशन है and the coordinate of the origin are zero zero zero. तो बेटा ये ओरिजिन का ए के रिस्पेक्ट में ये वेक्टर अपना ओरिजिन के रिस्पेक्ट में वेक्टर क्या बनेगा, दिस इज वेक्टर ए. क्या बनेगा, वेक्टर ए।
A
और ये बेटा आर का जो वेक्टर बनेगा, पी का, सॉरी आर का नहीं पी का, आर तो खुद में वेक्टर है। तो बेटा पी का जो वेक्टर है इसको थोड़ा आगे ले आओ भाई, ये आगे ले आया, ओके ठीक है। तो ये वेक्टर पॉइंट पी यहाँ पे थोड़ा आगे मैंने बना दिया, ओके। तो ये क्या बन गया बेटा, वेक्टर आर. क्या बन गया ये वेक्टर आर, पता है ना आपको।
R हाँ
अब आपको मैंने सिखाया है कि अगर कोई वेक्टर वेक्टर ए है तो इसके पैरेलल वेक्टर जो होता है that is called lambda vector A, lambda vector A.
A
तो बेटा ये वेक्टर बी है और ये जो वेक्टर जा रहा है बी के पैरेलल है, तो ये क्या कहलाएगा, लैम्डा वेक्टर कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा?
B
अगर ये बी है तो ये क्या कहलाएगा, लैम्डा वेक्टर बी।
B
सो अब लगा दीजिए ट्रायंगल लॉ। ट्रायंगल लॉ क्या कहता है कि दो लगातार का सम तीसरे के इक्वल होता है। So I can say here vector A plus lambda vector B equal to vector R.
plus R
R unknown vector है बेटा, यही इसका वेक्टर इक्वेशन है। ओके, इसको आप पलट के भी लिख सकते हैं, vector R equals to vector A plus lambda vector B. ये बेटा इक्वेशन है, किसका इक्वेशन है ये, लाइन का। थ्री डी में जो लाइन होती है इसका इक्वेशन है। आर क्या है, अननोन वेक्टर है। ए क्या है, पॉइंट वेक्टर है जिससे लाइन जा रही है। बी क्या है, डायरेक्शन वेक्टर। बी क्या है बेटा, डायरेक्शन वेक्टर, जिस डायरेक्शन में ये लाइन जा रही है उसका ये डायरेक्शन वेक्टर है।
direction
So this is called one point form of a vector. क्या कहलाता है बेटा ये, one point form of a line, of a line.
one point line
समझ गए ना, मतलब एक पॉइंट, क्योंकि यहाँ पे एक ही पॉइंट दिया गया है जिससे ये लाइन जा रही है। ओके, क्या बनेगा, vector R equals to vector A plus lambda vector B. Done.
कोई दिक्कत तो नहीं इसमें। अब आइए इसका हम कार्टेशियन फॉर्मूला बना लेते हैं। ये तो वेक्टर फॉर्मूला था, अब इसका हम कार्टेशियन फॉर्मूला बना लेते हैं। ओके, अभी आपने देखा वेक्टर फॉर्मूला, अब हम बना रहे हैं इसका कार्टेशियन फॉर्मूला या कार्टेशियन फॉर्म। फॉर्म कहना ज़्यादा सही है, फॉर्मूला नहीं कहेंगे, कार्टेशियन फॉर्म। तो हमारे पास जो वेक्टर फॉर्म है, क्या निकला है वेक्टर फॉर्म? वेक्टर फॉर्म निकला है vector A, sorry vector R equals to vector A plus lambda vector B, ये निकला है। सो वेक्टर आर की वैल्यू पुट कर दीजिए, vector R equal to X I cap plus Y J cap plus Z K cap. ये तो पता चल गया होगा आपको कहाँ से आया, बिकॉज are की पोजीशन क्या है, एक्स वाई जेड है। So R will be X I cap plus Y J cap plus Z K cap. नहीं आया क्या समझ में?
आ गया।
भाई आर के पोजीशन एक्स वाई जेड है, ये देखिए एक्स वाई जेड लिखे मैंने छोटे छोटे, तो आर यानी अननोन वेक्टर, तो अननोन वेक्टर के कोऑर्डिनेट क्या होंगे, एक्स वाई जेड है तो इसका वेक्टर क्या बनेगा, X I cap plus Y J cap plus Z K cap. A vector क्या बन जाएगा भाई, X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, because we have given the pointer X one comma Y one comma Z one plus lambda vector B plus lambda vector B, we have lambda, and vector B is the direction vector as I have given, A I cap plus B J cap plus C K cap.
Z
बोलिए ठीक है, A I cap plus B J cap plus C K cap, clear है ना। तो ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास A vector A plus vector B, sorry vector R equal to vector A plus lambda vector B. इधर आप इसको लेकर के आइए, राइट साइड में लेके आइए, लेफ्ट साइड में, तो ये क्या बनेगा, x minus X one I cap, x minus X one I cap plus Y minus Y one J cap plus Y minus Y one J cap plus Z minus Z one K cap. कोई दिक्कत है क्या?
नहीं।
क्या बच जाएगा यहाँ पे, यदि लैम्डा को ओपन कर देंगे आप तो A lambda I cap plus B lambda J cap plus C lambda K cap. आपने लैम्डा को खोल दिया। ओके, अब आप कोफिशिएंट को कंपेयर करिए। देखिए ए लैम्डा किसके इक्वल है, एक्स माइनस एक्स वन के, बिकॉज वेक्टर की इक्वालिटी हमने पढ़ी है। अगर दो वेक्टर इक्वल होते हैं तो उनके कोफिशिएंट क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। So x minus X one equals to A lambda, तो I can say x minus X one upon A equals to lambda. Similarly y minus Y one upon equal to B lambda, so y minus Y one upon B equals to lambda. Last z minus Z one equal to C lambda, z minus Z one upon C equal to lambda. तीनों इक्वेशन को आप साथ में कर लीजिए। ओके, तो आपके पास में फाइनल आंसर आपका बन जाएगा। तीनों इक्वेशन को आप साथ में रख लीजिए तो क्या बन जाएगा, तीनों को साथ में मर्ज करेंगे। So I can say final concluding statement, और you can say Cartesian form of vector x minus x one upon A, y minus y one upon B equal to Z minus Z one upon C equals to lambda. Lambda की ज़रूरत आपको उस जगह पे होगी जहां आपको पॉइंट फाइंड करना है, बस, बाकी जगह पे लैम्डा की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो x minus x one upon A equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c, ये हमारे पास कहलाता है, this is called Cartesian form, Cartesian equation और Cartesian form of a line, of a In three D.
Line.
Okay, in three D, clear? Yes. अब देखिए यहाँ पे x one y one z one क्या है, जिनसे पॉइंट से आप जान रहे हैं, x one y one z one, what are these? These are given point, these are Given point जिससे लाइन जा रही है।
Given.
यस और नो? ए बी सी क्या है बेटा? A B C direction ratios क्या है बेटा?
Direction.
Direction ratios of a line, of the line, of the line, ठीक है ना। क्योंकि क्यों भाई? क्योंकि आपसे पूछा गया था जो आपके पास गिवन वेक्टर था उसके direction ratios A B C थे, ए बी, तो यहाँ के भी डायरेक्शन रेशियोज आपको पता होगा, ये ए बी सी था, तो लैम्डा ए, लैम्डा बी और लैम्डा सी, ठीक है ना, क्लियर हो गया।
C. C. हाँ।
तो इसके रेशियो कह लो, लैम्डा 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 कैंसिल हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर जो ए बी सी है वो क्या है, direction ratios of the parallel line, जो पैरेलल लाइन आपको दी थी उसके डायरेक्शन रेशियोज हैं, because ये पैरेलल लाइन का इक्वेशन क्या था, A I cap plus B J cap plus C K कैप।
ठीक है।
तो जो कोफिशिएंट होते हैं वो क्या होते हैं, डायरेक्शन रेशियोज होते हैं, डायरेक्शन रेशियोज।
जी।
क्लियर हो गया।
क्लियर।
तो होता ये है कि यहाँ पर इस इक्वेशन में जो डायरेक्शन रेशियोज पैरेलल लाइन के आते हैं वही क्या जाते हैं, नीचे वाली लाइन के। ओके, तो इतना सब कुछ अपने मन में रखिए। ये अपना पहला इक्वेशन हो गया। This is the equation of a line passing through one point and parallel to a given line. First चीज हो गई। अब दूसरी चीज, दूसरे इक्वेशन पे आते हैं। Equation of a line passing through two point of a line passing through two point. देखिए पिछले बार आपको डायरेक्शन दी जा रही थी क्योंकि पॉइंट एक था, बट इस बार डायरेक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि दो पॉइंट से लाइन जा रही है। कितने पॉइंट से? दो पॉइंट से। ये आपके पास में एक लाइन है, ओके, इसके दो पॉइंट आप ले लीजिए। पहला पॉइंट आपने मान लिया, this is point A, okay, A having position vector vector A, and second point is suppose vector, suppose point is B and B having position vector vector B, okay.
Yes.
Cartesian reference के लिए हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि ए के कोऑर्डिनेट जो हैं that those are x one comma y one comma Z one and B के कोऑर्डिनेट जो हैं that is x two comma y two comma Z two, ये बाद में काम में आएंगे।
Z. Z.
ओके, एंड अगेन वंस अगेन यहीं पर बेटा हमने मान लिया कोई पॉइंट पी है जिसका वेक्टर है वेक्टर आर, वेक्टर आर।
R
चलिए फिर से ओरिजिनल ले लीजिए आप। अब ये देखिए आपके पास में ये ओरिजिन के रिस्पेक्ट में इसका पोजीशन वेक्टर क्या होगा बेटा, वेक्टर ए बनेगा। क्या बनेगा? वेक्टर ए। बेटा बी वेक्टर तो वेक्टर बी तो गिवन ही है, ठीक है।
हाँ
चलिए अब ऐसा हो गया तो कोई बात नहीं। बी का पोजीशन वेक्टर बेटा वेक्टर बी है ही, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ओके। और बेटा पी के रिस्पेक्ट में पोजीशन वेक्टर जो बनेगा बेटा ये क्या बनेगा, वेक्टर आर, ठीक है। चलिए तो ये वेक्टर आर बन गया इसका, क्लियर है बेटा।
क्लियर
So this is vector R. अब आप देखिए अगर ये ए है, ये पॉइंट बी है, तो यहाँ तक का जो वेक्टर जनरेट होगा that is B minus A होगा कि नहीं होगा।
हाँ
और बी माइनस ए के आगे ये, ये वेक्टर मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का, मैं आपको ग्रीन पॉइंट से शो कर रहा हूँ, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ग्रीन पॉइंट तक का जो वेक्टर बन रहा है बेटा वो बन रहा है vector B minus vector A.
A
और अब हम बड़े ट्रायंगल में ट्रायंगल लॉ लगा रहे हैं, किसमें, ये पॉइंट ओ है, ये वाला पॉइंट ओ है, तो अब हम ओ ए पी में हम ट्रायंगल लॉ लगा रहे हैं, in triangle O A P, किसमें लगा रहे हैं बेटा, ट्रायंगल ओ ए पी। तो इन ट्रायंगल ओ ए पी मैं ट्रायंगल लॉ लगा रहा हूं, क्या होता है, दो लगातार वेक्टर का सम इक्वल टू तीसरा वेक्टर, ओके। तो यहाँ पे दो लगातार वेक्टर कौन कौन से हैं बेटा, वेक्टर ओ ए, ओ से लेके ए, फिर ए से लेके पी, ए से लेके P equal to vector O P equals to vector O P, O P is the complete vector.
P
तो O A is given how much बेटा, वेक्टर ए, ए पी कितना हो जाएगा, देखो ए से लेके बी है, बी माइनस ए, और ए पी इसी का कोलिनियर वेक्टर है या इसी का पैरेलल वेक्टर है, मतलब इसका सम टाइम्स होगा। So you can say this is equals to lambda B minus A. बोलो भाई समझ में आया, यही पंच है, समझ में आ गया, यहीं पर चक्रव्यूह फंस रहा है भाई, लैम्डा बी माइनस ए जिसने याद रख लिया बन जाएगा।
हाँ
तो A lambda B minus A vector O P, clear हो गया कि नहीं हुआ। और ओ पी का नाम तो मैं भूल ही गया लिखना भाई, आर क्या है बेटा, आर, पलट के लिख दो आपके डाउट क्लियर हो जाएँगे। आर इक्वल टू, पिछले बार भी वेक्टर ए था प्लस लैम्डा, पिछले बार डायरेक्शन वेक्टर मैंने बी को डेडिकेट कर दिया था, बट इस बार डायरेक्शन क्या होगी, बी माइनस ए, क्योंकि दो पॉइंट में कोई किसी को बाहर से डायरेक्शन देने की कोई ज़रूरत नहीं है।
नहीं
जब दो पॉइंट हैं तो डायरेक्शन आप खुद ब खुद बना लोगे, okay. So this is the two point से जाने वाली लाइन का वेक्टर फॉर्म, डन।
नहीं
So vector r equal to vector A plus lambda vector B minus A, ये हो गया आपका टू पॉइंट फॉर्म। ए क्या है बेटा? पॉइंट वेक्टर है, और बी क्या हो जाएगा? इस लाइन का बी माइनस ए क्या बन जाएगा? डायरेक्शन वेक्टर। तो ये जो पॉइंट है this is called point vector. ये ए वेक्टर क्या है बेटा?
पॉइंट वेक्टर
पॉइंट वेक्टर, जिससे लाइन जा रही है। और बी माइनस ए किसको शो करेगा बेटा? डायरेक्शन को। किसको शो करेगा बेटा?
डायरेक्शन
हाँ, so this is called direction vector. ये कहलाएगा डायरेक्शन वेक्टर। मतलब लाइन के जो डायरेक्शन रेशियोज निकलेंगे वो इसी से निकलेंगे। क्लियर हो गया? जो लाइन के डायरेक्शन रेशियोज निकलेंगे वो इसी से ही निकलेंगे। आइए अब इसका कार्टेशियन फॉर्म मैं आपको करा देता हूं लास्ट। सो कार्टेशियन फॉर्म, ठीक है, क्या निकाला भाई हमने? वेक्टर फॉर्म हमारे पास क्या है? कार्टेशियन फॉर्म डेवलप करने तो जा रहे हैं, बट किससे डेवलप होगा? वेक्टर फॉर्म से। तो vector r equal to vector A plus lambda times of B minus A. Clear? R की वैल्यू पुट कर दीजिए, X I cap plus Y J cap plus Z K cap equals to vector A equal to X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap. This is vector A plus lambda. संभल के बेटा बी में से ए को माइनस करना है, तो बी क्या था? X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap. दूसरा पॉइंट जो था बी है, देख लीजिए यहाँ पे ये है। तो बी माइनस ए क्या बनेगा? X two minus X one I cap, Y two minus Y one J cap और Z two minus Z one K cap.
Y
Displacement vector बन जाएगा, है ना। So this will be X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap. I can close this bracket. Now बेटा इसको लेफ्ट में ले आओ यहाँ पे। सो ये क्या बन जाएगा बेटा? X minus X one I cap plus Y minus Y one J cap plus Z minus Z one K cap equal to lambda times of, open कर दो, X two minus X one I cap plus lambda times of Y two minus Y one J cap plus lambda times of Z two minus Z one K cap.
ठीक है
अब क्या होगा? कंपैरिजन होगा। क्या होगा? कंपैरिजन। तो यहाँ आई कैप का कोफिशिएंट क्या है? एक्स माइनस एक्स वन है। इधर क्या है? Lambda times X two minus X one है। आइए कंपेयर करते हैं। So I can say x minus x one equal to lambda times of x two minus x one. So lambda को रोक लीजिए ऊपर, आपके पास क्या बन जाएगा? X minus x one upon x two minus x one. Clear कि नॉट क्लियर? अगले कंपैरिजन से क्या लैम्डा की value y minus y one upon y two minus y one बनेगी कि नहीं बनेगी जब आप इसको इसको कंपेयर करेंगे? यस और नो? एंड लास्ट आप जब कंपेयर करोगे z के कोफिशिएंट को, तो मैं ही कर देता हूँ z minus z one equal to lambda times of z two minus z one. So z minus z one upon z two minus z one equals to lambda. Clear कि नॉट क्लियर?
चलिए अब इसको लैम्डा है मर्ज करके लिख दीजिए, आपके पास इक्वेशन आ जाएगा। What is equation? X minus x one upon x two minus x one, y minus y one upon y two minus y one और z minus z one upon z two minus z one equals to कितना? लैम्डा। क्लियर हो गया कि नहीं हुआ?
क्लियर।
यस, ये हो गया। ओके, अब आप ध्यान से देखिए, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, मैंने आपको थ्री डी में क्या पढ़ाए थे? डायरेक्शन रेशियोज, याद आया कुछ? क्या पढ़ाए थे? डायरेक्शन रेशियोज।
रेशियो।
तो पिछले बार का इक्वेशन एक वन पॉइंट क्या था? X minus x one upon A equal to y minus y one upon B equal to z minus z one upon C equals to lambda. यही तो था फर्स्ट इक्वेशन, ये तो अपना अभी सेकेंड आ गया एक तरीके से।
हाँ।
फर्स्ट इक्वेशन देख लीजिए, अभी आपने जो निकाला था x minus x one upon A equal to y minus y one upon B equal to z minus z one upon C, था कि नहीं था?
हाँ।
तो नीचे कौन बैठा था? ए बी सी। कौन बैठा था?
A
A B C, because उस समय आपको डायरेक्टली दे दिए गए थे वेक्टर के डायरेक्शन रेशियो। इस बार यहाँ पे ए बी सी नहीं बैठा है, तो एक बार फिर से वेरिफिकेशन हो रहा है यहाँ पे हमारे पास कि भाई साहब ए की वैल्यू क्या होगी? X two minus x one, B की वैल्यू क्या होगी?
Y two
Y two minus y one, और सी की वैल्यू क्या होगी? Z two minus Z one.
Z two
Clear कि not clear?
Clear.
ठीक है, चलिए तो हमारे दो इक्वेशन हमने पढ़ लिए, equation of a line in, uh, one point form and two point form. Clear हुआ कि नहीं हुआ? अब Second thing, अब लास्ट चीज पढ़ रहे हैं बेटा, vector angle between two lines.
Clear.
क्या पढ़ रहे हैं हम बेटा?
Angle between.
Angle between two lines. बहुत सिंपल है ये चीज बेटा, एंगल बिटवीन टू लाइंस। आपको पता है, जैसे मान लीजिए आपके पास पहली लाइन दे दी गई है, vector A plus lambda vector B, ये फर्स्ट इक्वेशन है, R equals to A one plus lambda vector B one. Clear कि not clear? तो देखिए ध्यान से, इसका डायरेक्शन वेक्टर क्या होगा? वेक्टर बी वन होगा। होगा कि नहीं होगा? क्योंकि ये बी वन के ही तो पैरेलल है भाई साहब, लिख तो रहा है।
हाँ।
तो इसका डायरेक्शन वेक्टर क्या है? वेक्टर बी वन।
बी वन।
और दूसरी लाइन मैंने ये दे दी आपको, ये देखिए, तो इसका direction vector suppose B two मान लेता हूं मैं, बी टू वेक्टर। तो ये लाइन का इक्वेशन क्या बनेगा? Vector R equal to A two से जा रही है plus lambda vector B two. बोलिए यस और नो।
यस।
अब ये बताइए आगे जा करके ये लाइन कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेंगी, करेंगी कि नहीं करेंगी?
हाँ।
तो इनके बीच में एंगल थीटा बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा? तो क्या ये थीटा एंगल लाइन के बीच का इनके डायरेक्शन वेक्टर के बीच के एंगल के इक्वल होगा कि नहीं होगा?
होगा।
क्योंकि भाई लाइन अगर भिड़ रही है तो डायरेक्शन वेक्टर तो भिड़, भिड़ेंगे, यस और नो।
यस।
तो जो एंगल इन लाइन के बीच का वही एंगल किन के बीच का, इनके डायरेक्शन वेक्टर के बीच का। मतलब अल्टीमेटली हमें किसके किसके बीच का एंगल निकालना है? बी वन के और बी टू के, यस और नो।
यस।
तो बी वन और बी टू के बीच का एंगल, जब हमको कॉस थीटा का फॉर्मूला पता है कि cos theta is equal to होता है A dot B upon mod A mod B. तो यहाँ पे क्या यूज हो जाएगा, cos theta equal to mod A की जगह बी वन वेक्टर और डॉट कितना, B two vector upon mod vector B one into mod vector B two हो गया भाई, दो वेक्टर हैं, क्लियर हो गया।
B two C one हाँ B two
तो ये आ गया दोनों लाइंस के बीच का angle, angle between two lines, clear.
angle
B one vector B two vector क्या है, डायरेक्शन वेक्टर है, क्या है बेटा, डायरेक्शन vector.
direction
Cartesian form में लिख देता हूं इनको। देखिए बी वन क्या रहा होगा, बी वन रहा होगा A one I cap plus B, B one J cap या plus C one K cap, रहा होगा कि नहीं रहा होगा, ऐसे ही कुछ ना कुछ तो I cap J cap K cap. और बी टू वेक्टर क्या रहा होगा, A two I cap plus B two J cap plus C two K cap, ठीक है।
K cap
तो यहाँ पे कॉस थीटा क्या बनेगा, ऊपर डॉट प्रोडक्ट है, मतलब A one A two B one B two C one C two, so this will be A one A two plus B one B two plus C one C two whole divided by पहले वेक्टर का मैग्नीट्यूड दूसरे वेक्टर का मैग्नीट्यूड।
C C
तो पहले का मैग्नीट्यूड क्या बनेगा, A one square plus B one square plus C one square and second A two square plus B two square plus C two square.
C two
तो बेटा ये है दोनों के बीच का एंगल, क्या है दोनों के बीच का angle, clear हो गया।
angle
अगर दोनों के बीच का एंगल 90 डिग्री हो, लाइंस के बीच का 90 डिग्री हो, तो कॉस 90 कितना हो जाएगा, जीरो। कितना हो जाएगा, जीरो। तो जीरो इक्वल टू जब आप कंपेयर करोगे तो ऊपर की चीज़ तो बचेगी, नीचे की चीज़ पूरी जीरो के साथ आके क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो फाइनली आपके पास कंडीशन क्या बनेगी, वही जो पहले बन रही थी, A one A two plus B one B two plus C one C two अगर जीरो के इक्वल है,
S C one हाँ
अगर ये जीरो के इक्वल है, इसका मतलब लाइन क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। क्या है बेटा, लाइन परपेंडिकुलर।
परपेंडिकुलर
तो ये परपेंडिकुलरिटी की कंडीशन है, ओके।
हाँ
अगर लाइन परपेंडिकुलर है then A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero, done.
zero हाँ
तो ये हो गया हमारा angle between two lines, two है ना, angle between two lines in three D.
two.
तो पहला टॉपिक हमारा बेटा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर ये होने के बाद में बेटा आप अपनी पूरी एक्सरसाइज कर सकते हो। मैंने कार्टेशियन बता दिया, वन पॉइंट फॉर्म बता दिया, मैंने आपको टू पॉइंट फॉर्म बता दिया, ठीक है ना। अब टू पॉइंट फॉर्म से आप पूरी कैलकुलेशन कर सकते हो कार्टेशियन और वेक्टर की। तो फर्स्ट एक्सरसाइज आपकी इस तरीके से पूरी हो जाती है। इनफैक्ट मैंने एंगल भी बता दिया आपको कि दो लाइंस के बीच का जो एंगल होता है वो क्या होता है, ओके। तो दो लाइन के बीच का एंगल उनके डायरेक्शन वेक्टर का एंगल होता है, जो आप बहुत ईजिली फाइंड कर सकते हो। Okay guys, thank you so much. So this is enough for the day. Okay, see you soon, thank you.